हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक छोटी सी कहानी लेकर के आप लोगों के सामने आया हूँ। यह कहानी नालंदा उद्यान महाविद्यालय नूरसराय के ek student की है। 2015 में मैं इस महाविद्यालय में as a assistant professor cum junior scientist के पोस्ट पर ज्वाइन किया था और 2016 में मुझे पटना के आईएएस भवन में काउंसलिंग करने का मौका मिला था। काउंसलिंग के दौरान जो बच्चे उद्यान महाविद्यालय नूरसराय में एडमिशन लिए, उन बच्चों का जब पहला क्लास स्टार्ट हुआ तो पहला क्लास के दौरान ही एक बच्चा जिसकी ये कहानी है, वो पहला क्लास करने के बाद ही इस कॉलेज को छोड़ कर जाने का मन बना लिया। वास्तव में वो बिहार बोर्ड से पढ़कर आया था, उसको अंग्रेजी का प्रॉब्लम हो रहा था और जिसके कारण वो इस कॉलेज को ही छोड़ देने का मन बना लिया। ये बातें मुझे दूसरे student ने बताया कि सर वो student कॉलेज ही छोड़ करके जाना चाह रहा है क्योंकि उसको इंग्लिश में परेशानी हो रही है और वो कह रहा है कि मैं इंग्लिश को संभाल नहीं पाऊँगा, तो इस कारण से वो कॉलेज ही छोड़ना चाह रहा है। मैंने उन बच्चों को कहा कि उसको कुछ समय के लिए मेरे पास लेके आओ, कहो कि सर से मिल करके जाए, अगर जाना ही है तो कम से कम मेरे से एक बार मुलाकात करके जाए। जब वो बच्चा मेरे पास आया तो मैंने उसे पूछा कि आखिर तुम्हारी समस्या क्या है। अगर तुम hindi मीडियम से आए हो, एक तो agriculture college and horticulture college में एडमिशन होना मुश्किल है, तुम्हारा एडमिशन यहाँ हो गया है और अब तुम इसको छोड़कर जा रहे हो। वैसे भी ये प्रोफेशनल कोर्स है, प्रोफेशनल कोर्स को छोड़ करके जाना ये मेरे नज़र में तो बेवकूफ़ी है, इसलिए मैं तो चाहूँगा कि तुम इसको छोड़कर मत जाओ, तुम यहाँ पर रहो। उस student ने मुझे कहा कि सर मुझे अंग्रेजी में बहुत प्रॉब्लम हो रही है और मुझे नहीं लगता है कि मैं हैंडल कर पाऊँगा और चार साल के बाद मेरा जो समय बर्बाद होगा उससे अच्छा है कि मैं अभी ही छोड़ करके चला जाऊं। तो मैंने उससे पूछा कि आखिर तुम यहाँ से जब जाओगे तो करोगे क्या? तो उसने जो अपना जवाब दिया था उस समय, उसने कहा कि सर मेरे भैया खेती करते हैं तो मैं उन्हीं के साथ हाथ बटाऊंगा और किसी जगह पर आर्ट्स में एडमिशन ले लूँगा। चूँकि काउंसलिंग करके मैं उसको लेकर के आया था, इसलिए मैं एकदम नहीं चाह रहा था कि वो कॉलेज छोड़ करके जाए। मैंने उससे कहा कि देखो अभी जब तुम यहाँ से छोड़ करके जाओगे तो जहाँ तक तुम्हारे भैया का सवाल है तो खेती तो लगभग जो रोपनी होना था वो सब हो ही चुका है। अब रही बात उसमें पानी वगैरह सिंचाई करने की ज़रूरत होगी तो वो तो बहुत बड़ा काम है नहीं, यानी कि अभी भी अभी जब तुम एडमिशन लेकर यहाँ पढ़ाई कर रहे हो, आ चुके हो, तो अब तो खेती का कोई अभी विशेष बचा नहीं है, तो वहाँ जा कर के भी कोई फ़ायदा तुमको होगा नहीं। दूसरी बात है कि अगर तुम आर्ट्स में एडमिशन लेते हो तो अभी कहीं पर एडमिशन होना नहीं है, चूँकि सब जगह तो एडमिशन समाप्त हो चुका है। अब अगर तुम एडमिशन भी लोगे तो अगले साल ही एडमिशन ले पाओगे। तो तुम मेरी बातें बस मान लो और मैं जैसा तुमको कहता हूँ वैसा करो, ज़्यादा नहीं, बस दो महीने इस कॉलेज में रुकने की कोशिश करो, दो महीने रुक जाओ। वैसे भी तुमको फी दे ही चुके हो, फी वापस होना नहीं है और बाकी समस्याएं तुम देख रहे हो, घर पे भी जाके कुछ कर नहीं पाओगे, तो दो महीना यहाँ पर समय व्यतीत कर लो, दो महीना देख लो और तुम विश्वास मानो अंग्रेजी की बात है, अंग्रेजी मैं तुम्हारा मदद करूँगा, बस जैसा मैं कहूँ वैसा तुम करो। अंग्रेजी बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, अगर तुम उसको मेहनत करोगे तो अंग्रेजी पर काबू पा सकते हो, अंग्रेजी तुम्हारा अच्छा हो जाएगा और हो सकता है कि तुम अच्छा करोगे। और रही बात नौकरी की, तो जैसा मैंने बताया था कि एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर में जॉब प्रोस्पेक्ट्स बहुत ज़्यादा है। अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं भी मिलता है तो प्राइवेट जॉब का काफ़ी स्कोप है, प्राइवेट जॉब भी नहीं होता है तो बिजनेस का स्कोप है। और तुम एग्रीकल्चर से जुड़े हुए बच्चे हो तो क्यों इसको छोड़ के जाना चाहते हो? मुझ पर विश्वास करो और बस दो महीने मुझे टाइम दो, तुम दो महीना यहाँ रुक जाओ। इसके बाद अगर तुमको लगता हो कि हमको कॉलेज छोड़ के जाना चाहिए तो तुम निश्चय ही कॉलेज छोड़ करके चले जाना। काफ़ी मोटिवेट करने के बाद उस बच्चे ने हामी भर दी और उसने कहा कि ठीक है सर, मैं कोशिश करूँगा, मुझे क्या करना होगा। मैंने उसको बोला कि अंग्रेजी के लिए तुम जो भी पढ़ाई होगी क्लास में उसका वर्ड मीनिंग डिक्शनरी से देखना और उसको याद करके मेरे पास आना, मैं उसको सुनूंगा और आगे तुमको अंग्रेजी में मदद करूंगा ताकि तुम्हारा अंग्रेजी सही हो सके और तुम इसको पढ़ सको। इसके बाद रही बात कोर्स की, तो कोर्स को भी तुम जहाँ तक जनरल बच्चे अगर चार घंटा पाँच घंटा पढ़ते हैं तो तुमको दस बारह घंटे पढ़ने की ज़रूरत होगी और जितना ज़्यादा तुम मेहनत करोगे मैं तुम्हारा साथ दूंगा, ज़रूरत होगी तो मैं एक्स्ट्रा क्लास तुमको पढ़ाऊंगा, हो सके तो तुम अलग से आओ मेरे पास पढ़ने के लिए, मैं तुम्हारा मदद करूंगा। और उस बच्चे ने बाद में ऐसा ही किया, वो हर रोज़ प्रतिदिन अंग्रेजी का पूरे पच्चीस तीस वर्ड मीनिंग लिख करके लाता था, उसको याद करके आता था और मैं उसको सुनता था उसको, और ये धीरे धीरे इसका इम्प्रूवमेंट होता रहा। एक डेढ़ महीने तक लगातार वो बच्चा इस तरीक़ा से मेहनत करता जा रहा था, अंग्रेजी के वर्ड मीनिंग लेकर के आता था मेरे पास, मैं उसका वर्ड मीनिंग सुनता था और भी कोई सब्जेक्ट को अगर उसको ज़रूरत होती थी तो वो मुझसे पूछा करता था और मैं उसको समझाने की कोशिश करता था। एक्स्ट्रा टाइम दे करके भी मैंने उसको पढ़ाने का कोशिश किया और वो बच्चा मेहनत करता गया, मेहनत करता गया और एक डेढ़ महीने बाद संजोग ऐसा हुआ कि हमारे यूनिवर्सिटी में इंटर कॉलेज टूर्नामेंट का आयोजन किया गया, जिसमें उसने मुझसे बोला कि सर क्या मैं भी भाग लूँ। मैंने कहा कि निश्चय ही पढ़ाई के साथ साथ खेल में भी आगे रहना चाहिए, तुम निश्चय ही इसका प्रैक्टिस करो और वहाँ पर टूर्नामेंट में भाग लो। उस बच्चे ने टूर्नामेंट में भाग लिया और संजोग से उसने कई पदक जीत करके हमारे कॉलेज का मान बढ़ाया। यह देख करके हमारे कॉलेज के बाकी टीचर लोगों का भी वो चहेता बन गया और इस प्रकार से वो बच्चा कॉलेज के सभी बच्चों और सभी टीचर के बीच में प्रिय student हो गया।
और साथ ही वो इतना मेहनती लड़का था कि वो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, वो हमेशा मेहनत करता गया। जैसे जैसे हम लोगों ने उसको बताया, धीरे धीरे बाकी टीचर लोग भी उससे जुड़ गए और बाकी टीचर लोग भी उसको मोटिवेट करने लगे और आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करने लगे। सब टीचर मिल कर के जब उसको रास्ता दिखाने लगे और वो बच्चा इतना डिसिप्लिन था, इतना अच्छा मेहनती था कि वो सारे टीचर के साथ जुड़ता चला गया और ऐसा हो गया कि वो बच्चा अच्छा खासा पढ़ाई करने लगा। जब वो तीसरा साल यानी कि, अ, सिक्स सेमेस्टर में आया तो मैंने उससे पूछा कि अब बताओ क्या करना चाहते हो, क्या तुम नौकरी करना चाहते हो? अगर नौकरी करना चाहते हो तो उसके लिए अभी से कंपटीशन की तैयारी करना होगा और जैसा कि मैंने तुमसे वादा किया था तो तुमको अभी से मैं कंपटीशन की तैयारी करने में मदद करना चाहता हूँ, तो तुम्हारी क्या इच्छा है, क्या तुम कंपटीशन की तैयारी करना चाह रहे हो? उस बच्चे ने कहा कि सर अब मुझे हायर डिग्री करना है, मुझे कंपटीशन में नहीं जाने हैं, मुझे एमएससी करने हैं, इसके बाद मुझे पीएचडी भी करने हैं और इसके बाद हायर डिग्री करके मुझे कुछ अच्छा जॉब करना है। मैं बहुत खुश हो गया। जो बच्चा कॉलेज छोड़ करके जा रहा था वो बच्चा अब जॉब के लिए नहीं सोच रहा है, बल्कि वो हायर डिग्री के लिए सोच रहा था। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और मुझे बहुत खुशी हुई कि वो बच्चा आज मास्टर्स डिग्री कंप्लीट कर चुका है और पीएचडी की तैयारी में लगा हुआ है। वो बच्चा ऐसा कर सका, इसका श्रेय उस बच्चे की मेहनत को जाता है। और निश्चय ही मैं आप सबको कहना चाहूँगा कि कोई भी मुसीबत हो, कोई भी छोटी से छोटी समस्या हो, उससे डर करके मत भागिए। अगर हमारा ये student उस दिन hindi और इंग्लिश के कारण अगर छोड़ करके कॉलेज चला जाता तो आज इस जगह पर नहीं होता जिस जगह पर आज वो है। निश्चय ही जिस तरीके का वो विद्यार्थी है, जिस तरीके का मेहनत उसने किया है, हम लोग के सामने एक मिसाल कायम किया है, निश्चय ही वो बच्चा आगे जाएगा। इस कहानी को सुनाने का मेरा मेन मकसद ये है कि आप लोग छोटी-छोटी समस्याओं से विचलित न हो। जैसा कि आप देखें, ये बच्चा आर्थिक रूप से भी कमज़ोर था और इंग्लिश भी इसका बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन इसने अपने मेहनत के बल पर अंग्रेजी को अच्छा कर लिया और न केवल ग्रेजुएशन में एक अच्छा ओवरऑल ग्रेड पॉइंट लेकर के मास्टर्स डिग्री को भी कर डाला और आज पीएचडी के लाइन में लगा हुआ है और निश्चय ही वो पीएचडी भी कंप्लीट कर लेगा और अपने जीवन में आगे बढ़ जाएगा। तो इस बच्चे से आप लोग सीख ले कि कहीं भी छोटे-छोटे चीज़ों को लेकर के, छोटी-छोटी समस्याओं को लेकर के अपने एम से कभी नहीं मुड़े। कई बार होता है, खास करके जो गांव घर के बच्चे होते हैं वो पहले ही अपना हथियार डाल देते हैं। गांव के बच्चों को भी मैं कहना चाहूँगा कि आप भी कर सकते हैं, आप बहुत आगे बढ़ सकते हैं, बस ज़रूरत है आप मेहनत करो और विचलित मत हो। जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा कि मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता है। अगर आप ईमानदारी से मेहनत करते हैं तो कोई भी समस्या आपके आड़े नहीं आ सकता, जैसा कि आप इस कहानी में देख चुके हैं। तो स्टूडेंट्स, आप लोग अपना हंड्रेड परसेंट दे और कभी भी किसी भी समस्या से विचलित हुए बिना ही मेहनत करते रहे। अगर आप मेहनत करते हैं तो निश्चय ही आपको सफलता मिलेगी। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपने माता-पिता और अपने राष्ट्र का नाम रोशन करें। जय हिंद।